हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत आप सभी का हमारी अगली क्लास के अंदर। हमारे जो अगले क्वेश्चन की क्लास है, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो एग्जाम में आ सकते हैं, उनके बारे में अपन आज आपके लिए वो ही चालीस क्वेश्चन लेके आए हैं। और लाडलो, हम जितना आप टाइम लगाते खुद अकेले बैठ के क्वेश्चन करने में, उतना ही टाइम अपन यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि टाइम ज़्यादा है नहीं, तो अपन ज़्यादा बातें एक्स्ट्रा करेंगे नहीं, सिर्फ क्वेश्चन की बात करेंगे और क्वेश्चन से संबंधित जो जो क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन दिए हैं जिनके बारे में अलग से बताना है, सिर्फ उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो फटाफट करेंगे क्योंकि भाई टाइम तो आपको पता है वैसे ही कम बच रहा है, तो फटाफट हम इसको स्टार्ट करेंगे। तो बिना समय गवाए अपन इसको स्टार्ट करते हैं। तो लाडलो, सबसे पहले अपन जो भी हमारे नए भाई आए हैं, छोटे भाई आए हैं, वो हमारे चैनल को दो सेकंड का समय लगेगा, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, ठीक है। और जब ये क्लास पूरी देख लो तो अपने प्यारे दोस्तों के साथ इसको लाड लो, अपने जो भी ग्रुप हैं, अपनी क्लास के जो ग्रुप हैं या अपने कोई दूसरे जो ग्रुप बने हुए हैं सारे अपने lsa भाइयों के, उनको आप शेयर भी कर देना, ठीक है। तो लाडलो, बिना समय गंवाए अपना पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कौन से मार्ग से औषधि की जैविक उपलब्धता सौ परसेंट होती है? बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने क्या कहा आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चालीस क्वेश्चन लिख के लेके लाया हूं मैं, ठीक है। मॉडल पेपर और भी पड़े थे, लेकिन हम मैंने सोचा कि चालीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो इंपॉर्टेंट है, ताकि मैं आपको लिख के ले चाहिए, लिख के आपको देने पड़े। तो आईवी, आईएम, सब कट और उपरोक्त सभी। और ये आपको मुझे उम्मीद है कि सबको पता होगा। इसका आंसर बेटा क्या आएगा, सबने को एक कॉपी में लिख लिया होगा, एक कॉपी में साथ साथ लिखते जाओ। जिसको आता है वो तो सोच लो कि बड़ा मजा आ गया, और जिसको नहीं आता वो सोच लेना कि हमारे सारे क्वेश्चन रिवीजन हो रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन पता लग रहे हैं जो एग्जाम में आएंगे। अब गलत हो जाए तो कोई बात नहीं, उसका स्क्रीनशॉट लेके अपन याद कर सकते हैं, लेकिन बाद में गलत होगा ना बेटा, एग्जाम में वो क्वेश्चन आ गया, फिर कोई धोखा, फिर सिर्फ धोखे आएंगे। तो पहला इसका आंसर चल जाता है आईवी, ठीक है। अगला क्वेश्चन बेटा, आंखों की पुतली में संकुचन करने वाली औषधियां हैं, ठीक है, जो आंखों की पुतलियों को क्या कर दे, संकुचन कर दे, तो ऐसी औषधियों को अपन क्या बोलते हैं? पहला है मिड्रियाटिक, दूसरा है मियोटिक, तीसरा है काउंटर इरिटेंट और चौथा है एफ्रोडीजियक, ठीक है। तो बेटा जिसको आता है क्वेश्चन अब तक उसने टिक लगा चुके हैं, जिनको नहीं आता उनको हम बता देंगे। ऐसे मत सोचना गुरुजी सोचने का टाइम नहीं दे रहे, बेटा सोचने इतना टाइम है नहीं अब, ठीक है। तो फटाफट करना, अगर नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, आप स्क्रीनशॉट ले लो इसका, क्योंकि ऐसा यहाँ तो गलत हो जाए कोई बात नहीं, एग्जाम में गलत नहीं होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या जाएगा, मियोटिक, ठीक है। मिड्रियाटिक का मतलब क्या होता है, देखो अपन संकुचन वाला पूछ रहे हैं ना, अगर पूछ रहे हैं ना आंखों की पुतलियों को फैलाने वाली औषधियों क्या कहते हैं, तो उनको बोल देते हैं बेटा आप मिड्रियाटिक बोल देते हैं। जो सेक्स के लिए इच्छा को बढ़ाने वाला या समागम के लिए इच्छा को बढ़ाने वाला ऐसी औषधियां खाते हैं उसको एफ्रोडीजियक बोल देते हैं, ठीक है। काउंटर इरिटेंट क्या होता है बेटा, ये दर्द को कम कर देता है सर्कुलेशन बढ़ा के त्वचा के नीचे। अब अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, देखो बेटा समय नहीं है अपने पास, तो अपन समय जितना आप खुद बैठ के क्वेश्चन करने में लगाओगे उतना ही समय में अपन करेंगे। तो औषधि का स्रोत और उसे पहचानने का अध्ययन, इसको क्या कहते हैं? औषधि का स्रोत और उसे पहचानने के अध्ययन को क्या कहते हैं? फटाफट बताओ। फार्मेकोकाइनेटिक, फार्मेकोडायनेमिक, फार्मेकोगनेसी और फार्मेसी, ये चार ऑप्शन है। फटाफट बताओ कि क्या कहते हैं कि औषधि का क्या तो स्रोत है और उसको कैसे पहचानेंगे। इस सब चीज का अध्ययन अपन किसके अंतर्गत करते हैं? तो लाडलो जिनको आता है वो मेरे प्यारे भाई कर चुके हैं, जिनको नहीं आता उनको हम बता देते हैं। उसका स्क्रीनशॉट पक्का ले लेना लाडलो, और इन क्वेश्चनों को आप बार बार देख लेना। हम चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन है तो हम कोशिश करेंगे कि चारों के चारों को आपको बताएं। तो पहले इसका आंसर बता देते हैं आपको कि इसका आंसर क्या है, फार्मेकोग्नोसी। बेटा फार्मेकोग्नोसी होती है जिसमें औषधि का स्रोत और उसे पहचानने का अध्ययन करते हैं, उसको फार्मेकोग्नोसी बोलते हैं। बोले गुरुजी तीन ऑप्शन हो रहा है, तो फटाफट इनके तीनों के बारे में बता देता हूँ बिना टाइम गवाए। बेटा फार्मेकोकाइनेटिक क्या होता है? फार्मेकोकाइनेटिक होता है कि किसी भी औषधि का अवशोषण, उसका वितरण, उसका उपापचय और उत्सर्जन का अध्ययन करे कि औषधि कैसे अवशोषित होगी, कैसे पूरे शरीर में फैलेगी, कैसे उसका उत्सर्जन होगा, उसको फार्मेकोकाइनेटिक बोल देते हैं। फार्मेकोडायनेमिक क्या है कि शरीर में कोई औषधि का जैव रासायनिक प्रभाव, कि औषधि में शरीर कोई भी मान लो बुखार हो रही है तो औषधि अपनी बुखार को कैसे ठीक करेगी, ऐसे प्रभाव को जैव रासायनिक प्रभाव और दैहिक दैहिक क्रियात्मक प्रभाव का अध्ययन को क्या करते हैं अपन, फार्मेकोडायनेमिक बोल देते हैं। और आखिरी क्या है, फार्मेसी, कि कोई दवा बनाकर है या दवाओं का मिश्रण आपस में मिलाकर कोई औषधि को पशु को देने योग्य बनाने की कला, कि पशु को अपन वो औषधि ऐसी बना ले कि पशु को वो अपन दे सके, उसको क्या बोल देंगे, फार्मेसी। तो लाडलो बिना समय गवाए अपन आगे चलते हैं, टाइम खराब नहीं करना अपने को। ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, साइनाइड विषाक्तता का उपचार या एंटीडोट क्या है? Sodium nitrate, sodium thiosulphate, both और कोई नहीं। ठीक है, तो सही कह रहे हो बिल्कुल बिल्कुल, इसका आंसर क्या चला जाएगा लाडलो, बोथ। ठीक है, सोडियम नाइट्रेट भी देते हैं और सोडियम थायोसल्फेट दोनों मिला के देते हैं अपन। ठीक है, इसलिए क्या होगा साइनाइड टॉक्सिटी, अरे बताया तो था ये ज्वार के कारण है। ठीक है, ज्वार के कारण क्या हो जाता है, ये साइनाइड टॉक्सिटी हो जाती है। तो अगला, दर्द निवारक औषधियां क्या कहलाती हैं, यह आपको पता होना चाहिए बेटा। दर्द निवारक औषधियों को क्या कहते हैं, एनाल्जेसिक बोलते हैं या एंटीमेटिक बोलते हैं या एंटी इन्फ्लेमेटरी बोलते हैं या एंटी सियालागोग्स। तो बेटा ये एक तरीके से आपके चार क्वेश्चन यहाँ क्लियर करवा दूंगा मैं आपके, है ना, इसीलिए तो कह रहा हूँ ना क्वेश्चन करने बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपको फटाफट रिवीजन हो जाएगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी पता लग जाएगा आपको। ठीक है, जिन लोगों के अच्छे क्वेश्चन सही हो रहे हैं उनको तो कॉन्फिडेंस आएगा, और जिनके खराब हो रहे हैं उनको ऐसे लगेगा कि यार अपने क्वेश्चन अभी गलत हो गए कोई बात नहीं, आगे गलत नहीं होने चाहिए।
तो बिल्कुल सही कह रहे हो लाडलो, इसका आंसर क्या चला जाएगा? पहला, क्योंकि टाइम खराब नहीं करना अपने को, इसका आंसर चला जाएगा एनाल्जेसिक, ठीक है, जो दर्द निवारक औषधियां हैं। बेटा एंटीमेटिक क्या है? जो उल्टी को कम करती हैं, उल्टी को रोकती हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी क्या है? जो इन्फ्लेमेशन को रोकती है या शोथ को रोकती हैं। एंटी सियालागोग्स क्या होती हैं? जो लार की मात्रा को कम करती हैं, ठीक है, लार की मात्रा को कम करती हैं, उनको एंटी सियालागोग्स बोल देते हैं। सियालागोग्स क्या होता है? जो लार को बढ़ा देती हैं। एंटी आ गया ना, जिसके आगे भी एंटी आ जाए तो उस काम को वो कम कर रही है। अब बेटा अगली चीज कि सुअर में आईवी देने का स्थान कौन सा है? हैं? जुगुलर वेन है, ईयर वेन है, विंग वेन है या एक्सटर्नल सिफेनस वेन है? कौन सी वेन है जिसके अंदर अपन क्या करेंगे, सुअर में आईवी इंजेक्शन लगाएंगे? अरे बेटा सबने सही कर दिया ये तो। बेटा किसके अंदर देते हैं? ईयर वेन के अंदर देते हैं। जुगुलर वेन के अंदर जो गाय भैंस है ना, भेड़ बकरी, इनके अंदर जुगुलर वेन में देते हैं, विंग वेन में पक्षियों में देते हैं, और एक्सटर्नल सिपेनस वेन ये क्या है, कुत्ते के अंदर क्या करते हैं अपन इसका आईवी इंजेक्शन देते हैं। तो देखो चार क्वेश्चन पता लग गया ना आपको यहीं पे, और फटाफट और हो रहे हैं आपके, इतना टाइम है आपको खुद को लगने में करने में लगता। अगली चीज क्या है, रोगी की संपूर्ण जानकारी का अध्ययन करना, ठीक है, कि रोगी की संपूर्ण विवरण, उसके अंदर उसका नाम पता ये सारी चीजें आएंगी ना, इनको अपन क्या बोलते हैं, ठीक है, जिसमें रोगी का संपूर्ण चीजों का बारे में उसमें बताया हुआ होगा। फटाफट बताओ भाई लाडलो। पहला क्या है, सुप्रास्क्रिप्शन, दूसरा है सुप्रा इंस्क्रिप्शन, तीसरा है इंस्क्रिप्शन और चौथा सब्सक्रिप्शन। बेटा ये हमेशा है ना उपचार पर्ची में से एक क्वेश्चन आ जाता है बहुत बार, तो आपके लिए इसलिए मैंने ये चारों टर्म ले आया ताकि चारों टर्म आपको एक बार रिवीजन हो जाएगा आपका। मैंने कहा ना अपन कोशिश करेंगे कि इसमें थ्योरी क्वेश्चन दोनों तरीके से हो जाएं, जो चीज़ें अपन लिखी हुई हो। तो फटाफट बताओ, रोगी का संपूर्ण विवरण, पशुपालक का नाम, प्रजाति, नस्ल, लिंग, उम्र, ये सारा किस में मिलता है? बिल्कुल बेटा सही कह रहे हो, इसका ऑप्शन कौन सा चला जाएगा, दूसरा। तो और तीन ऑप्शन बच गए। तो बेटा जो सब्सक्रिप्शन है, ठीक है, उसके अंदर क्या आता है बेटा, आर एक्स. और आर एक्स का मतलब ये भी एक अपने आप में क्वेश्चन ही है। इसका मतलब क्या है, आप लीजिए या आप ग्रहण कीजिए, ठीक है। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आर एक्स का अभिप्राय है, आप ग्रहण कीजिए, आप लीजिए, है ना, इसका मतलब ये होता है। तीसरा क्या चीज है, इंस्क्रिप्शन, ठीक है। तो ये इंस्क्रिप्शन क्या है बेटा, यही उपचार पर्ची का मुख्य भाग है। एग्जाम में पूछ लेना कि उपचार पर्ची का मुख्य भाग कौन सा, तो ये इंस्क्रिप्शन क्या है, उपचार पर्ची का मुख्य भाग है, जिसके अंदर क्या होता है, कोई भी औषधि होती है उसके नाम और उसकी मात्रा लिखी हुई होती है। और चौथा कौन सा बच गया, सब्सक्रिप्शन। तो सब्सक्रिप्शन क्या होता है बेटा कि औषधि को बनाने के लिए जो दिशा निर्देश लिखे हुए होते हैं इसमें कि दवा को किस रूप में तैयार करनी है भाई, चटनी के रूप में तैयार करनी है या लोशन के रूप में तैयार करनी है, ठीक है। और सब्सक्रिप्शन का एक एग्जाम में क्या क्वेश्चन आ सकता है, सब्सक्रिप्शन का संकेत क्या है, एम एफ टी।
ये क्या है? सब्सक्रिप्शन का संकेत है। तो बेटा एक में चार क्वेश्चन हो गए ना आपके, क्वेश्चन भी हो गया, चार चीजों को और पता लग गया आपको यहीं पे सेम ही जगह। बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जाइगोमेटिक सलाइवरी ग्लैंड किस जगह में या किसमें उपस्थित होती है? कौन सा जानवर है जिसमें जाइगोमेटिक सलाइवरी ग्लैंड उपस्थित होती है? पहला ऑप्शन है सुअर, दूसरा है बकरी, तीसरा है कुत्ता, चौथा है भैंस। फटाफट बताओ बेटा, देखो देरी करनी नहीं है अपने को, अभी लास्ट टाइम बचा है तो अपन फटाफट क्वेश्चन करेंगे। और बेटा लास्ट तक क्वेश्चन करना है, मैं आपको पहले बताता हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखना है, एक एक क्वेश्चन आपको करना है, पता नहीं कौन सा क्वेश्चन आ जाए, कहाँ तुम पिछड़ जाओगे सबसे, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना। तो बेटा सही कह रहे हो, इसका आंसर, इसका आंसर चल जाएगा कुत्ता। ये कुत्ते में क्या है, एक एक्स्ट्रा सेलाइवरी ग्रंथि पाई जाती है, ठीक है। कुत्ते में ये एक एक्स्ट्रा सेलाइवरी ग्लैंड पाई जाती है, लार ग्रंथि एक्स्ट्रा पाई जाती है, जिसका नाम क्या है, जाइगोमेटिक ग्रंथि। अगला क्या है बेटा कि टर्की एग किडनी, किडनी कैसी हो जाती है, टर्की के एग जैसी। तो टर्की एग किडनी किस रोग की पहचान है बेटा, फटाफट बताओ किस रोग की पहचान है टर्की एग किडनी। पहला है लिम्बर नेक, दूसरा है होग कोलेरा, तीसरा है इक्वाइन प्लेग, चौथा है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फटाफट बताओ, अरे सही कह रहे हो लाडलो बेटा, ठीक है। इसका आंसर चला जाएगा होग कोलेरा, बी आंसर, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि लिम्बर नेक किसकी वजह से होता है, तो बेटा ये क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम होता है ना, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम, ठीक है, उसकी वजह से क्या होता है, ये लिम्बर नेक होता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज इंपॉर्टेंट है, आपको पता लग गया होगा क्वेश्चन मैन बेटा ये इंपॉर्टेंट है, टर्की किडनी किस रोग की पहचान है, तो बेटा किसकी पहचान है, होग कोलेरा की, है ना। अब आगे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये ड्रग ऑफ चॉइस है ना, दो तीन डिजीज हैं जिनकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एग्जाम में पूछ लेते हैं कि किस डिजीज की कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस है, तो ये ड्रग ऑफ चॉइस जितनी भी है ना बेटा, मैं आपको देखो इंपॉर्टेंट मैं कराऊंगा, बीच बीच में आपको इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। तो यही है कि भाई जितनी भी ड्रग ऑफ चॉइस है ना वो सारी याद रखनी है, क्योंकि फील्ड की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है, ऐसे question maximum easy easy question आते हैं आपके। तो थिलेरिया की ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी है, बुपारवाक्विनोन, डिमिनाजिन एसिट्यूरेट, क्विनापायरामिन सल्फेट और सभी, ठीक है। तो फटाफट इसका बताओ, सबको बताया बेटा थिलेरिया का तो इतना डिजीज होता है गाय भैंसों में, आप सबको बताइए इसका आंसर क्या चला जाएगा बेटा, इसका आंसर चला जाएगा ए, क्या, बुपारवा क्विनोन। अब बोलो गुरुजी और भी इंपॉर्टेंट चीजें, तो बेटा बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीजें हैं। जो बबेसिया है ना, ये डिमिनाजिन एसिट्यूरेट किसकी ड्रग ऑफ चॉइस है, बबेसिया की, ठीक है। और क्विनापायरामिन सल्फेट किसकी है बेटा, ये है ट्रिपेनोसोमा इवानसाई, सर्रा बोलते हैं ना बेटा जिसको, उस ट्रिपेनोसोमा की है ना, ट्रिपेनोसोमा इवांसाई जिसको सर्रा बोलते हैं, उसकी क्या है ड्रग ऑफ चॉइस? क्विनापायरामिन सल्फेट। ठीक है, तो ये क्या है ड्रग ऑफ चॉइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन अगर आपका ठीक हो गया तो लाडलो बधाई हो, और जिनका गलत हो गया मेरे छोटे भाइयों का, उनको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि यहाँ गलत हो गया लाडलो इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर एग्जाम में गलत हो गया फिर टेंशन की बात है, इसलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। अगली चीज क्या है, कर्ल्ड टो पैरालिसिस किस विटामिन की कमी से होता है? ठीक है, कर्ल्ड टो पैरालिसिस किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin B one, vitamin B two, vitamin C, vitamin E. बेटा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए मैंने देखो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट का कलेक्शन करके लाया हूँ, ताकि आपका जितना जल्दी से जल्दी टाइम में फटाफट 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 अपन क्या कर लें इनका एक बार देख लें इनको। इसीलिए तो कह रहा हूँ ना मैं, एक बार वीडियो एंड तक देखना आपको पूरा। ठीक है, curled toe paralysis, vitamin B one, B two, vitamin C और विटामिन ई। तो इसका आंसर क्या जाएगा बेटा, फटाफट बताओ। तो बेटा इसका आंसर चला जाएगा बी, विटामिन बी टू। उसकी वजह से क्या होता है, कर्ल्ड टो पैरालिसिस होता है। बोले गुरुजी विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है? तो बेटा स्टार गेजर का नाम सुना होगा आपने, ये देखो इंपॉर्टेंट है सारे, स्टार गेजर, तो वो किसकी कमी से होता है? विटामिन बी की कमी से होता है। विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी, है ना। और विटामिन ई की कमी से क्या होता है? क्रेजी चिक डिजीज। अरे क्रेजी हो जाएगा भाई साहब चिक, क्रेजी चिक डिजीज। या दूसरा क्या है, स्टिफ लैम्ब डिजीज। ठीक है, स्टिफ लैम्ब डिजीज। ठीक है, तो ये चारों चीजें इंपॉर्टेंट थी, चारों चीजें मैंने आपको बता दी हैं। अगला चीज क्या है बेटा, निम्न में से कौन सा रोग विषाणु जनित नहीं है? देखो मैंने क्या कहा, क्वेश्चन आपको प्यार से पढ़ना है बिल्कुल। अगर क्वेश्चन पढ़ने में जल्दीबाजी कर दी ना तो फिर चाहे आपको वो आता हो और नहीं आता हो, अगर थोड़ा सा भी गलत इधर उधर पढ़ लिया ना तो फिर क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा बेटा। जो क्वेश्चन आता हुआ गलत हो जाए तो वो धोखा पूरी जिंदगी रह जाता है। ठीक है, तो पूरा क्वेश्चन आराम से पढ़ना। तो इसमें क्या बोला है कि कौन सा रोग विषाणु जनित नहीं है। ठीक है, तो रेबीज, खुरपका मुंहपका, पीपीआर और लेप्टोस्पायरोसिस, इनमें से कौन सा रोग विषाणु जनित नहीं है? तो फटाफट बताओ बेटा, जिसको आता है उसको पता लग गया है, जिसको नहीं आता उसको हम बता देंगे। बेटा इस टाइप में क्वेश्चन पूछते हैं आपको, ये सारे कम से कम नाम तो पता ही होना चाहिए कि कौन से रोग विषाणु से हो रहे हैं, कौन से रोग जीवाणु से हो रहे हैं, कौन से रोग प्रोटोजोआ से हो रहे हैं। ठीक है, तो ये आपको मतलब रिवीजन करो ना आप मेडिसिन का, तो ये बात ध्यान रखना आप। तो बेटा देखो इसका आंसर क्या जाएगा, इसका आंसर जाएगा डी, चौथा। क्यों? रेबीज का पता ही है, रेबीज किसके कारण होता है, ये लाइसा वायरस के कारण होता है या रेब्डोविरिडी फैमिली का है। खुरपका मुंहपका पता ही है आपको, खुरपका मुंहपका किसके कारण होता है, एप्थो वायरस। ठीक है, पीपीआर किसके कारण होता है ये आपको पता ही है, मोरबिली वायरस।
ठीक है, तो बेटा ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। देखो क्वेश्चन के डिजाइन से देख के भी आप समझ जाना कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा रोग विषाणु जनित है या विषाणु जनित नहीं है, कौन सा रोग प्रोटोजोआ जनित है या नहीं है, ऐसे क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्या है, मिल्क फीवर कितने समय के भीतर होती है, ये इंपॉर्टेंट चीज है बेटा। ऐसे नहीं है कि मिल्क फीवर कभी भी हो जाए, पूरी साल में भैंस की प्रसव होने के बाद कभी भी मिल्क फीवर हो रही है, ऐसा नहीं है बेटा। मिल्क फीवर का भी एक पर्टिकुलर समय होता है। पहला ऑप्शन है प्रसव के बहत्तर घंटे के भीतर, प्रसव के एक माह के भीतर, प्रसव के दो से चार माह के भीतर, इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट बताओ इसका आंसर क्या जाएगा। आप एक कॉपी में साइड में लिखते जाओ लाड लो, ताकि आपको लास्ट में पता लग जाए कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ठीक है, और ये समझ लो एक तरीके से प्रैक्टिस है, जिनके गलत हो रहे हैं उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उनको और मेहनत करनी है। जो टॉपिक गलत हो रहे हैं ना, समझ लो मिल्क फीवर में से क्वेश्चन आपका गलत हो गया तो आपको मेडिसिन में जाना है और मिल्क फीवर जितने भी रोग हैं ये फटाफट फटाफट इनका आधी एक घंटे के अंदर रिवीजन कर लेना पूरा का, ताकि आपके दिमाग में, क्योंकि आपको आते पढ़ तो सारा रखा है आपने, बस भूल गए आप, तो भूलने का क्या चक्कर है, कैसे सही करें उसको, बस एक बार रिवीजन करना है। तो इसका आंसर क्या चला जाएगा तेरह का, इसका आंसर चला जाएगा बेटा बहत्तर घंटे के अंदर। जिनका आंसर सही है बधाई हो बेटा। ये दो चीजें हैं ना नीचे वाली, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ सकते हैं। तो बेटा प्रसव के एक माह के भीतर कौन सा रोग होता है, कौन से रोग के लिए सिर्फ प्रसव के एक माह के भीतर भीतर होगा वो, उसका नाम है कीटोसिस। कीटोसिस कितने माह के भीतर होता है? प्रसव के एक माह के भीतर। और दो से चार सप्ताह के भीतर कौन सा रोग होता है? पीपीएच। प्रसव के दो से चार माह के भीतर कौन सा रोग होगा? पीपीएच। तो बेटा ये पूरा क्वेश्चन देखो, एक क्वेश्चन के अंदर ही चार चीजें पता लग गई आपको। तो अगले पे चलते हैं अपन। ये देखो बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, एस्कोलिस टेस्ट। किस रोग की जांच के लिए अपन काम में लेते हैं? कि ब्रुसेलोसिस रोग की जांच के लिए काम में लेते हैं, या एंथ्रेक्स की जांच के लिए काम में लेते हैं, रेबीज के लिए या ट्यूबरक्लोसिस के लिए। तो फटाफट बेटा इसका आंसर बताओ, क्योंकि अपने को जैसा जितना मैं कराऊंगा, जितना समय तुम्हें लगता है ना क्वेश्चन करने में, उतने ही समय में मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा, उसमें एक्स्ट्रा आपको चीजें और बताऊंगा। ठीक है, तो आपको ये क्लास पूरी देखनी है एंड तक। और जो जो अपने दोस्त हैं ना, जिनको तुम मानते हो अपना भाई, उनके साथ भी इनको शेयर करना है, अपने ग्रुप में शेयर करना है ये। तो इसका आंसर चला जाएगा बेटा, सही कह रहे हो बहुत सारे लोग, क्या कह रहे हो, बोले गुरुजी एंथ्रेक्स चले जाएगा इसका आंसर। ठीक है, अब बेटा इसमें ये ब्रुसेलोसिस के कुछ भी रोज जो जांच है ना वो इंपॉर्टेंट है। एक तो क्या है इसका रोज बंगाल डाई टेस्ट या रोज बंगाल प्लेट टेस्ट बोलते हैं इसको, आरबीपीटी बोलते हैं, रोज बंगाल प्लेट टेस्ट या कोम्ब टेस्ट या milk ring test, milk ring test. ठीक है, ये ब्रुसेलोसिस के कारण लिए अपन करते हैं। ठीक है, रेबीज के लिए सेलर्स स्टेन होता है, जो किसको स्टेन करते हैं, सेलर्स स्टेन से। रेबीज में नेग्री बॉडी होती है बेटा, नेग्री बॉडी। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि नेग्री बॉडी किससे संबंधित है, तो बेटा किससे संबंधित है, रेबीज से। और ट्यूबरकुलोसिस में आप सबको पता ही है, ट्यूबरकुलोसिस में कौन सा टेस्ट करते हैं? अरे बिल्कुल सही कह रहे हो, देखो ट्यूबरकुलोन में तो याद रखने की जरूरत नहीं है, ट्यूबरकुलिन, ट्यूबरकुलिन टेस्ट एक तो आज याद रखने की जरूरत नहीं है। ट्यूबरकुलिन किसके लिए करते हैं? ट्यूबरकुलोसिस के लिए। एक हो गया स्टोरमोंट टेस्ट, स्टोरमोंट टेस्ट, ठीक है। तो हो गए ना चार क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन के अंदर। तो बेटा ऐसे क्वेश्चन ही लेके आए हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। कई बार एक डोज का क्वेश्चन बेटा पक्का आता है, ठीक है। तो मेलोक्सिकैम की डोज रेट क्या है? बारह M G पर K G, point two M G पर K G, point five M G पर के जी या एक पॉइंट एक से दो पॉइंट दो एम जी पर के जी। जो लाडला फील्ड में प्रैक्टिस कर रहा है उसको तो पता है ही, जिन्होंने पढ़ रखा है उनको भी पता है, जिन्होंने नहीं पढ़ रखा वो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, अभी तो बच रहे हैं दस दिन, ठीक है। तो मेलोक्सिकैम की सही कह रहे हो बिल्कुल, मेलोक्सिकैम की डोज रेट कितनी हो गई? Point five M G पर के जी, ठीक है। और ये बेटा इंपॉर्टेंट है, ये किसकी है? आइवरमेक्टिन की। Point two M G पर के जी किसकी है? आइवरमेक्टिन की, ठीक है। और वन पॉइंट वन से two point two M G पर के जी किसकी है बेटा? सही कह रहे हो बेटा, ये क्या है? फ्लूनिक्सिन मैग्लूमिन की, फ्लूनिक्सिन मैग्लूमिन की डोज रेट है ये वन पॉइंट वन से two point two M G पर के जी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखनी है। वैसे तो ये बारह एम जी बता देता हूँ मैं आपको, पर ये इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं कि बारह एम जी पर के जी किसकी है? ट्राइक्लाबेंडाजोल, ट्राइक्लाबेंडाजोल, ठीक है। तो आगे क्या है, आगे का क्वेश्चन कि मुंह की श्लेष्मा झिल्ली में सूजन आना कहलाता है स्टोमेटाइटिस, एंटेराइटिस, फेरिंजाइटिस और कोई नहीं। इनमें चारों में से मुंह की सूजन आना, जो मुंह के अंदर श्लेष्मा झिल्ली है उसकी सूजन आना क्या कहलाता है बेटा? फटाफट बता दो। सही कह रहे हो बेटा, ये तो सबको ही आता है, ठीक है। इसका आंसर क्या चला जाएगा? इसका आंसर चला जाएगा पहला, स्टोमेटाइटिस। बोलो गुरुजी एंटेराइटिस किसके कहते हैं? तो आंत्र की सूजन आ जाए आंत्र के अंदर, उसकी सूजन को एंटेराइटिस बोलते हैं। और फेरिंग्स की सूजन को क्या बोल देते हैं? फेरिंजाइटिस। बेटा आइटिस लग रहा है ना आंख में, आगे क्या है? फेरिंग्स, तो फेरिंग्स की सूजन को फेरिंजाइटिस। एंटेराइटिस किसको बोलते हैं? आंत्र की सूजन को एंटेराइटिस बोल देते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अपना हो ही गया। तो अपन क्या करते हैं, आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? यह आपको पहले भी जिसने अपनी क्वेश्चन करा किया था उसमें पता है, वो लाड लो, ये क्वेश्चन इसीलिए डाला कि पिछले क्वेश्चन आप कर भी रहे हो नहीं कर रहे इंपॉर्टेंट, ठीक है। बोलो गुरुजी कैसे छोड़ देंगे ऐसे क्वेश्चनों को? तो, तो बेटा सर्वग्राही कौन सा है जो सबसे ग्रहण कर लेगा? तो वो ए बी है, ठीक है। ये आप सबको पता होना चाहिए, नहीं पता तो आप पूरा ब्लड ग्रुप पिछले एक आपने हमने क्वेश्चन करवाए थे वो पूरे क्वेश्चन कर लो, उनमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको यहाँ वहाँ बताया हुआ भी है, ठीक है। और सर्वदाता कौन सा है? सबको ये डोनेट ये करता है, तो सर्वग्राही कौन सा हो गया? C option.
अगला क्या है, कौन सा उपांगीय कंकाल नहीं है? देखो उपांगीय कंकाल है नहीं पूछ रहा है, ये उपांगीय कंकाल नहीं है कौन सा, तो क्वेश्चन ढंग से पढ़ना है आपको। पहला क्या है, हिप बोन, दूसरा फीमर, तीसरा टीबिया, चौथा स्टर्नम। तो कौन सा उपांगीय कंकाल नहीं है? तो बिल्कुल बेटा सही कह रहे हो, इसका आंसर चला जाएगा चौथा, क्योंकि ये क्या है, ये एक्सियल कंकाल के अंदर आता है, अक्षीय कंकाल के अंदर आता है। रिब्स हो गया, स्टर्नम हो गई, है, वर्टिब्री हो गई, ये किस में आती हैं, स्टर्नम, ये सारी एक्सियल के अंदर आती हैं। और हाथ पैर ये क्या इसमें आते हैं, जो गिर्डल है, पेल्विक गिर्डल, ठीक है, ये किस में आती हैं दोनों गिर्डल, ये आती हैं उपांगीय कंकाल के अंदर। आगे चलते हैं बेटा, ऊंट के डायफ्राम में कौन सी हड्डी पाई जाती है? मैंने देखो काल कल आप, आपने पूरी गायनी की क्लास देखी होगी तो उसमें मैंने आपको बताया था ओस पेनिस, जो कुत्ते के पेनिस में हड्डी पाई जाती है। तो उस टाइम मैंने कहा था ना कि कुछ हड्डियां और हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो मैंने चारों हड्डियां यहाँ लिख दी, ठीक है। तो इसको ऊंट में डायफ्राम में कौन सी हड्डी पाई जाती है? Os cordis, os phrenic, os opticus, os rostrale. तो चारों में से फटाफट बताओ कौन सी हड्डी पाई जाती है बेटा ऊंट के डायफ्राम में? तो सही कह रहे हो बेटा, कौन सा ऑप्शन चला जाएगा इसका? बी, क्योंकि बेटा टाइम नहीं गंवाना, कुछ कहने लाडले गुरुजी हमारा हो नहीं पा रहा, अरे तो लाडले स्क्रीनशॉट ले लो ना, इतना टाइम तो है नहीं ना, अगर हो नहीं पा रहा तो इसको स्क्रीनशॉट ले लो, अपने को रिवीजन पे ध्यान देना बेटा, ठीक है। तो इसका आंसर चलेगा दूसरा। अब फटाफट ये तीनों के बारे में बता देता हूँ आपको, क्योंकि ये चारों इंपॉर्टेंट ना, मैंने क्या कहा इसे ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूँ कि चार क्वेश्चन ही आंसर हो गए अपने आप में एक। तो ओस कोर्डिस ये किसके अंदर पाई जाती है? रूमिन, देख कोर्डिस का मतलब क्या होता है? हार्ट। किसके हृदय में पाई जाती है? रूमिनेंट के में। रूमिनेंट के हृदय के अंदर कौन सी हड्डी पाई जाती है? ओस कोर्डिस। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि रूमिनेंट के हृदय में कौन सी हड्डी पाई जाती है? ये किसमें पाई जाती है? आई में। ऑप्टिकस किस किसको बोलते हैं बेटा? आई को। किसकी में? फाउल। तो फाउल की आई में कौन सी हड्डी पाई जाती है? ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ओस ऑप्टिकस पाई जाती है। ओस रोस्ट्रेल किसमें अंदर पाई जाती है? तो बेटा ये स्नाउट के अंदर पाई जाती है, सुअर में। सुअर, सुअर के अंदर, सुअर की स्नाउट में पाई जाती है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि सुअर की स्नाउट में कौन सी हड्डी पाई जाती है, तो आप क्या कर दोगे? ओस रोस्ट्रेल। तो चारों की चारों इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने क्या किया क्वेश्चन के अंदर इनको इंक्लूड कर दिया। अगला क्या है? स्प्लैंक्नोलॉजी किसका अध्ययन को बोलते हैं? ज्ञानेंद्रियों के, तंत्रिकाओं के, हृदय के, आंतरिक अंगों के। स्प्लैंक्नोलॉजी किस के अध्ययन को बोलते हैं?
ज्ञानेंद्रियों के, तंत्रिकाओं के, हृदय के और आंतरिक अंगों के। तो बेटा जिन जिन लाडलों को ये चीज़ पता है वो बता चुके हैं अब तक किस तक, आंतरिक अंगों के अध्ययन को। जो विसरल ऑर्गन है, जो पेट के अंदर पाए जाते हैं ना बेटा, ये आंत्र हो गई, हृदय हो गया, ये सारे क्या है, विसरल ऑर्गन है। तो इनका अध्ययन करेंगे, इसको क्या बोलेंगे, स्प्लैंक्नोलॉजी। बेटा ये देखो सीधे क्वेश्चन है ये, इनके अंदर ज़्यादा समझाने की जरूरत है नहीं, तो इसलिए मैं आपको फटाफट करवा रहा हूँ। आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता, नहीं आता तो क्या करो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और आता है तो बेटा खुश हो जाओ कि आपको ऐसे ऐसे इन क्वेश्चन आते हैं, नहीं आते हैं तो भी खुश हो जाओ कि क्वेश्चन आपको अभी पता लग गया, बाद में पता लग गया एग्जाम में तो गलत हो जाता ना। निचले जबड़े की हड्डी कौन सी है? मैक्सिला है, इथमोइड है, मैंडिबल है या टेम्पोरल है? इनमें से कौन सी हड्डी निचले जबड़े की है बेटा? फटाफट बताओ बेटा। देखो इतना टाइम है नहीं, एग्जाम आ गई है, बिल्कुल करीब आ गई है, ऐसे मान लो। अब तो अब तो जल्द जितना रिवीजन हो सके, जितनी बार रिवीजन हो सके, चाहे रात को बारह बजे जगना पड़े, चाहे रात को एक बजे जगना पड़े, अब सो गए ना जो बंदा, वो सिलेक्शन से पीछे हट गया। जो बंदा अब जाग गया, जिसने अब पूरा जी जान लगा के मेहनत कर दी ना बेटा, उसका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। तो बेटा जाग जाना है, चाहे कितनी मेहनत करे। तुम तो ये सोच लो कि दस दिन है ना, अपनी जिंदगी पूरी निचोड़ के यहीं दे देनी है, फुल मेहनत करनी है यहाँ पे। बोले गुरुजी कर रहे हैं तो लाड लो, फिर तो मजे आ जाएगा। इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर जाएगा बेटा सी। ठीक है, अगर पूछ लेना ऊपरी जबड़े की हड्डी कौन सी है, तो ऊपरी जबड़े की हड्डी कौन सी है? ऊपरी जबड़े की है मैक्सिला, और निचले जबड़े कौन सी है? मैंडिबल। ठीक है, तो दोनों क्वेश्चन हो गए आपके यहीं पे। अब विक्रिल किसका नाम है बेटा? नाइलॉन धागे का, क्रोमिक कैटगट का, कॉटन धागे का या पॉलीगैलेक्टिन 910, पॉलीगैलेक्टिन 910 का। इनमें से विक्रिल किसको कहते हैं? विक्रिल धागा होता है ना, उसको किसको कहते हैं? तो बेटा ये अगर आपको आता है तो फटाफट आपने लिख लिया होगा, और अगर नहीं आता तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। ठीक है, इसका आंसर जाएगा चौथा, पॉलीगैलेक्टिन 910 को अपन क्या बोलते हैं? इसको हम विक्रिल बोलते हैं। तो पता लग ही गया आपको विक्रिल किसको बोलते हैं? बोले गुरुजी बिल्कुल पता लग गया। देखो टाइम खराब नहीं करना लाड लो, फटाफट अपने क्वेश्चन करने हैं। मैं तो क्या कह रहा हूँ, जितने टाइम में आप करते हैं ना उतने ही टाइम में अपन पूरे क्वेश्चन कर लेंगे, और एंड तक करना है आपको, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। बिल्ली में प्रसव की क्रिया को क्या बोलते हैं? फोलिंग बोलते हैं, किडिंग बोलते हैं, क्वीनिंग बोलते हैं या फेरोविंग बोलते हैं। ठीक है, एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चन कर देंगे आपके। पहले तो इसका आंसर लगा लो, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। देखो ऐसे ऐसे क्वेश्चन तो छोड़ने ही नहीं है अपने को। तो बिल्ली में प्रसव की क्रिया को क्या बोल देते हैं? क्वीनिंग बोलते हैं। फोलिंग किसमें बोलते हैं? घोड़ी में प्रसव की क्रिया को। ठीक है, किडिंग किसमें बोलते हैं? बकरी में प्रसव की क्रिया को। फेरोविंग किसमें बोलते हैं? सुअरी में प्रसव की क्रिया को। तो चार क्वेश्चन हो गए ना ये। कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि सुअरी में प्रसव की क्रिया को क्या बोलते हैं, तो फेरोविंग बोलते हैं। तो एक ही क्वेश्चन के अंदर चार क्वेश्चन सही हो गए आपके।
अगला बेटा कि घोड़ी में सहवास की क्रिया को किस नाम से जाना जाता है? सहवास मतलब कि मेटिंग करवाने को, मेटिंग करवाते हैं ना, तो उस क्रिया को क्या बोलते हैं? फटाफट बताओ क्या बोलते हैं लाडलो। कपलिंग, टपिंग, कवरिंग और सर्विंग, कौन सा ऑप्शन आएगा फटाफट बताओ इसके अंदर। घोड़ी के अंदर तो सही कह रहे हो लाडलो, बिल्कुल कवरिंग आएगा। इतना समय अपने को गंवाना है नहीं, जिनको आता है उन्होंने कर लिया, नहीं आता वो बेटा अब बता देंगे उनको हम, आगे उनका गलत नहीं होना चाहिए। तो देखो कपलिंग किसके अंदर होता है बेटा? पिग में सहवास की क्रिया को क्या बोलते हैं? कपलिंग बोलते हैं। टपिंग जो भेड़ है उसमें सहवास की क्रिया को क्या बोलते हैं? टपिंग बोलते हैं। सर्विंग, सर्विंग बोलते हैं बेटा गाय में या भैंस के अंदर जो सहवासी क्रिया होगी ना उसको क्या बोल देंगे? सर्विंग बोल देंगे। तो एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन हो गए ना। अरे तभी तो कह रहा हूँ जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ला रहा हूँ ना आपके लिए, बिल्कुल छांट के मेहनत करके निचोड़ के ला रहा हूँ, ठीक है। अगला क्या है? जुड़वा बच्चा में मादा बंधे और नर सामान्य होने की अवस्था कहलाती है। फ्री मार्टिन या फ्री मार्टिनिज्म कह लो इसको, ठीक है। Crypto, cryptorchidism, white heifer disease और कोई नहीं। बेटा अगर कल जिसने ये गायनी की क्लास देखी थी मेरी, ठीक है, कल मैंने गायनी की जो मैंने कहा था ना कि तीन क्लासों के अंदर पूरी गायनी करवा देंगे, कल की क्लास जिसने पूरी देख रखी है उसका क्वेश्चन ये गलत हो ही नहीं सकता। तभी तो कह रहा हूँ ना, वो बिल्कुल निचोड़ के क्लास बना रखी है मैंने आपके लिए। आपके लिए करिए मेहनत ताकि आप पढ़ो ढंग से, और नोट्स तो हम आपको उपलब्ध करवा ही रहे हैं, सब संक्षिप्त तरीके से हम आपका रिवीजन करवा ही रहे हैं, आपके साथ साथ आपके लिए मेहनत कर ही रहे हैं हम तो, ठीक है। तो बिल्कुल सही, जिन लड़कों ने कल पढ़ा है उनका सौ परसेंट सबका सबका सही सही होगा ये क्वेश्चन, फ्री मार्टिनिज्म आएगा इसका आंसर। क्रिप्टो क्रिप्टोर्चिडिज्म क्या हो जाएगा? जब वृषण उदर गुहा से स्क्रोटम में नहीं आते तो उसको क्रिप्टोर्चिडिज्म बोल देंगे। और व्हाइट हीपर भी कल मैंने आपको बताया था, जिन जिन लाडों ने कल क्लास ली है ना बेटा, उनका क्वेश्चन गलत हो नहीं सकता कि मुलेरियन डक्ट है ना वो अल्प विकसित रह जाए तो मादा जननांग अल्प विकसित रह जाते हैं, उसको व्हाइट हीपर बोलते हैं, व्हाइट हीपर डिजीज बोल देते हैं उसको। इसलिए तो कह रहा हूँ ना बेटा, जितनी क्लास डाल रहा हूँ ना अभी मैं, वो सारी की सारी पूरी देखनी है। अगला क्या है? दुग्ध शर्करा है, इनमें से कौन सी दुग्ध शर्करा है बेटा? फ्रक्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज। कौन सी शर्करा दुग्ध शर्करा है? तो बिल्कुल बेटा ऐसा क्वेश्चन तो गलत करना ही नहीं है। कौन सा हो गया? लैक्टोज हो गया, ठीक है। ऐसे क्वेश्चनों में तो टाइम लगाना ही नहीं अपने को। जैप्स ऑपरेशन किससे संबंधित है? सिर से, कान से, मुख से या नाक से, किससे संबंधित है ये जैप्स ऑपरेशन?
तो बेटा जिसको आता है उसने कर लिया, जिसको नहीं आता वो रह गया तो रह गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब स्क्रीनशॉट ले लेना, इसका आंसर जाएगा कान, ओटाइटिस एक्सटर्ना हो जाता ना बेटा, ओटाइटिस एक्सटर्ना, ठीक है। तो बाह्य कान की सूजन कह लो एक तरीके से। तो क्या कर देंगे, इसका ऑप्शन चौथा जाएगा। अगला, कोलेस्ट्रम से प्राप्त होने वाली प्रतिरोधक क्षमता है, किस प्रकार की प्रतिरोधक क्षमता होती है कोलेस्ट्रम में? प्राकृतिक सक्रिय, प्राकृतिक निष्क्रिय, कृत्रिम सक्रिय, कृत्रिम निष्क्रिय। देखो सबसे पहले तो क्या है बेटा, कोलेस्ट्रॉम कैसा है, भैंस से मिलता है, कोई अपन खुद थोड़ी ना बनाते हैं, इसलिए कैसा हो गया, प्राकृतिक। तो ये दो ऑप्शन तो वैसे ही क्या हो गए, कट हो गए, ठीक है। दो ऑप्शन तो आपके क्या हो गए, वैसे ही कट हो गए। अरे बेटा एक मिनट, थोड़ी सी दिक्कत आ गई है, कोई दिक्कत नहीं है, लाड लो, ठीक है। तो दो ऑप्शन तो आपके वैसे ही कट हो गए। इसके बाद में क्या कि ये सक्रिय है निष्क्रिय है, तो बेटा उसके अंदर क्या होता है, उसमें तो बनी बनाई एंटीबॉडी मिलती है, कोलेस्ट्रॉल में बनी बनाई एंटी होती है, तो इसका ऑप्शन कौन सा जाएगा, दूसरा, निष्क्रिय होती है। सक्रिय कैसा होते हैं, अगर अपन क्या करें, बनी बनाई एंटीबॉडी नहीं मिले, तो बेटा ये गलत मत कर देना, ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन को गलत मत कर देना आप। स्टार्च किस प्रकार का सेकेराइड है, मोनोसेकेराइड है, डाइसेकेराइड है, ट्राइसेकेराइड है या पॉलीसेकेराइड है, किस प्रकार का सेकेराइड है स्टार्च, ठीक है। तो बेटा जिनको पता है उन्होंने बता दिया, जिनको नहीं पता उनको अब हम बता देंगे, सारे बता देंगे इसमें। इसलिए तो कह रहा हूँ ना बेटा, जो ये क्लासेस देख रहा है ना, बहुत फायदा होने वाला है। अरे बेटा ऐसे तुम एक चीज़ और करते रहो करो साथ साथ, जैसे मान लो कोई भी क्वेश्चन गलत हो रहा है ना, तो उस पूरे टॉपिक को ही तुम दोबारा किताब उठा के पढ़ लो, नोट्स उठा के पढ़ लो, फटाफट फटाफट रिवीजन मार लो, मतलब पढ़ने का मतलब है फटाफट रिवीजन मार लो, ताकि उस पूरे टॉपिक से क्वेश्चन गलत नहीं हो। अपने को तो एक छोटा सा क्वेश्चन गलत हो ना, तो अपने पूरे टॉपिक को रिवीजन कर देंगे, देखें क्वेश्चन गलत कैसे होते हैं हमारे, ठीक है। तो इसका आंसर चला जाएगा पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड के अंदर बेटा क्या क्या आता है आप सबको पता है, ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज, फ्रक है ना, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज नहीं आएगा बेटा, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज, तीन आ चीजें आ गई, ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज। डाइसेकेराइड के अंदर क्या आएगा बेटा, सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज, डाइसेकेराइड के अंदर आप सबको पता है। ट्राइसेकेराइड के अंदर क्या आएगा, ट्रील, जो अपना एक तो रेफिनोज आएगा या ट्रीलोज भी आता है। एक पॉलीसेकेराइड क्या आ गया उसमें, स्टार्च, सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, ये पॉलीसेकेराइड है सारे, स्टार्च, सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज। तो अपन ने क्या पता है स्टार्च, तो इसका आंसर क्या चला जाएगा, चौथा। तो बिना समय गवाए अपन चलते हैं आगे बेटा, फटाफट करने हैं ना क्वेश्चन तो अपन को आखिरी। अगला क्या है, पशु के शरीर में रक्त का आयतन उसके भार का सामान्यतः होता है एक से दो परसेंट, सात से आठ, तीस, बारह से तेरह। जिसको पता है ना वो तो पहली बछड़ में ऐसे क्वेश्चन को छोड़ेगा नहीं, और जिनको नहीं पता वो अब बेटा ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या चला जाएगा? सही कह रहे हो बेटा, सात से आठ परसेंट होता है सामान्यतः। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मोटे चारे में क्रूड फाइबर, सीएफ का मतलब होता है बेटा क्रूड फाइबर होता है अठारह परसेंट, अठारह परसेंट से ज्यादा, अठारह परसेंट से कम और पिचासी परसेंट। कितना होता है बताओ मोटे चारे के अंदर क्रूड फाइबर की मात्रा? ये देखो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, सही कह रहे हो बिल्कुल। क्या चला जाएगा इसका आंसर? अठारह परसेंट से ज्यादा। ठीक है, जो कंसंट्रेट होता है ना, जो दाना होता है, कंसंट्रेट कह लो या दाना कह लो, ठीक है, उसके अंदर अठारह परसेंट से कम होता है, अठारह परसेंट नहीं होता, अठारह परसेंट से क्या होता है? कम होता है। ठीक है, अठारह परसेंट से कम किसमें होगा? कंसंट्रेट में और दाना में, और अठारह परसेंट से ज्यादा किसमें होगा? क्रूड फाइबर में। इसका आंसर क्या जाएगा? बी। अगला क्या है बेटा, ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया। ब्रांडिंग के लिए पशु की उत्तम साइट कौन सी है? गर्दन, कान, जांघ का निचली बाह्य सतह, जांघ की ऊपरी बाह्य सतह। बताओ ब्रांडिंग अपन कहाँ करेंगे? ब्रांडिंग किसके लिए करते हैं? पहचान के लिए, ताकि ये जानवर मेरा है या जानवर इस जानवर का इतना नंबर है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या चला जाएगा? बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, जो जांघ है ना उसकी निचली बाह्य सतह पर, क्योंकि बेटा अगर ऊपरी बाह्य सतह पर लगा दिया ना तो स्किन खराब चली जाएगी, त्वचा खराब हो जाएगी, त्वचा का अच्छा मोल नहीं मिल पाएगा। निचली बाह्य सतह है वो इतनी त्वचा काम में नहीं आती, तो इसलिए कहाँ करेंगे अपन? जांघ की निचली बाह्य सतह पर। जिनका गलत होता जा रहा है लाड लोगा बेटा वो स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, कृषि विज्ञान केंद्र केवीके की स्थापना कब हुई? कई बार एक क्वेश्चन सन का भी आ जाता है, तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या चला जाएगा? देखो ये तो सीधा सा है, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास। ठीक है, तो इनमें तो कब गया था ये? उन्नीस सौ चौहत्तर में केवीके स्टार्ट हुए थे। तो ये तो पता है तो पता है, नहीं पता तो बेटा इसको तो अच्छे से याद कर लो। ठीक है, ये ऐसे तो है नहीं कि समझने वाली चीज़ है कोई। फिर अगला क्या है? ड्रामा है। क्या है ड्रामा? श्रव्य साधन है, दृश्य साधन है, या दृश्य श्रव्य साधन है, या सभी? तो बेटा ड्रामा क्या होता है? ड्रामा करते हैं बेटा, ये नाटक करते हैं ना, ये नाटक सा, उसमें क्या होता है, वो बोलते भी हैं और कुछ एक्टिविटी भी करते हैं, तो अपन उसको देखेंगे भी और सुनेंगे भी। तो कौन सा ऑप्शन चला जाएगा इसका? सही कह रहे हो, तीसरा ऑप्शन चला जाएगा। कि ऐसे क्वेश्चन में बेटा अपने को टाइम नहीं लगाना। देखो क्वेश्चन को अपने को समझना है पहले, पहले पहले देखो आंसर सही करना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा जितना पहले उनको ढंग से क्वेश्चन को पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन को ढंग से पढ़ेंगे तभी अपना आंसर सही कर पाएंगे। क्वेश्चन पढ़ने में जल्दीबाजी नहीं करनी बेटा। अगला क्या है? ऑपरेशन थिएटर में निसंक्रमित करने के लिए जिस ऐसी प्रक्रिया कौन सी है जिसमें फॉर्मेलिन का उपयोग किया जाता है? तो रेडिएशन, फ्यूमिगेशन, ऑटोक्लेव और ड्राई हीट। कौन सा आंसर जाएगा? तो ऑपरेशन थिएटर यानी ओटी को निसंक्रमित करने के लिए ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जिसमें फॉर्मेलिन उपयोग में लिया जाता है? बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, क्या किया जाता है? फ्यूमिगेशन। फ्यूमिगेशन में बेटा जहां भी फ्यूमिगेशन आ जाए ना, आप ध्यान रखना है फॉर्मेलिन उपयोग में लेते हैं। रेडिएशन में तो क्या लेते हैं बेटा, रेडिएशन यूज लेते हैं, जो रेज है ना वो यूज करते हैं। ऑटोक्लेव में पता ही है आपको, पानी अंदर रख के उसकी भाप बना के, ठीक है, 121 डिग्री पे 15 मिनट के लिए, ठीक है। और ड्राई हीट का पता ही है आपको, सूखी हीट आग हो गई ना, आग जैसे ड्राई हीट हो गई। तो बेटा ये सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तभी तो कह रहा हूँ ना मैं, लास्ट तक देखना आपको, और जो क्वेश्चन नहीं आया आपको स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर याद रख सकते हो तो याद रख लेना, और जो क्वेश्चन गलत हो रहा है ना आपका, उस पूरे टॉपिक को ही दोबारा रिवाइज कर दो। एक तरीके से आपको ये टेस्ट हो रहा है, अभी तो टाइम बच रहा है पाँच सात दिन का, तो एक तरीके से आपका ये टेस्ट हो रहा है कि आपको पता लग जाए कौन सा टॉपिक अपना कमजोर है, उस टॉपिक का अपने को रिवीजन की जरूरत है, ठीक है, कौन से कम जो टॉपिक है उसके क्वेश्चन करने में अपने को कन्फ्यूजन पैदा हो रहा है। तो बेटा ये कन्फ्यूजन इसीलिए होता है जब अपना सिलेबस का रिवीजन अच्छे से नहीं हुआ हो। थाविंग का तापमान है 35 डिग्री, 43 डिग्री, 37 डिग्री, 40 डिग्री। ये तो सबको पता है, एक एक बच्चे को पता है, जिसको नहीं पता वो बेटा इसको याद कर लेना, गलत मत कर देना। तो बिना समय गवाए बेटा टाइम नहीं खराब करना, जितना टाइम में आप करते हैं ना क्वेश्चन उतने ही टाइम में मैं इतने क्वेश्चन करवा दूंगा, चालीस क्वेश्चन आपको। कितना हो गया? सैंतीस डिग्री, ठीक है। अगला क्या है? पक्षियों में पुच्छीय कशेरुकाएं आपस में मिलकर कौन सी संरचना बता बनाती हैं? सिंसेक्रम, पाइगोस्टाइल, स्टर्नम और कोई नहीं। फटाफट बताओ, जो पक्षियों की जो पूंछ वाली कशेरुका है ना, वो आपस में मिलकर कौन सी संरचना बता बनाती है बेटा? अरे सही कह रहे हो, मजा आ गया लाडलो आपके साथ क्वेश्चन करके, ठीक है। इसीलिए तो मेरे को मेहनत करने का मन, तभी तो मेरा मेहनत करने का मन करता है, ठीक है। आप फटाफट आंसर बताते हो ना, और जो क्वेश्चन गलत हो रहे हैं जिनके, वो बेटा रिवीजन कर लेंगे, और रिवीजन कर लेंगे तो उनका एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो इसका जाएगा पाइगोस्टाइल आंसर, ठीक है। और सिंसेक्रम क्या होता है बेटा? अगर क्वेश्चन आ जाए ना, सक्रम आपस में जुड़कर, पक्षियों में सक्रम आपस जुड़, में जुड़कर क्या बनाती है? तो बेटा पक्षियों में सक्रम आपस जुड़ के सिंसेक्रम बनाती है, ठीक है। अगला क्या है? राजस्थान में पशुपालन विभाग की स्थापना कब हुई? ये देखो, ये तो जिसको आता है उसको आता है, नहीं आता नहीं आता नहीं आता वो बेटा याद कर लेना, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पैंतालीस, ठीक है। तो अपने दो ही क्वेश्चन और बने, तो फटाफट बेटा अपने साथ जुड़े रहो दो क्वेश्चनों के लिए, और अपने दो ही क्वेश्चन मरते हैं, फिर अपने काम का जो अपना जो टॉप क्वेश्चन जिन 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 टॉपिक से क्वेश्चन गलत हुए ना अपने, उनका फटाफट रिवीजन मारना बेटा। इसके बाद में अपना ऐसे नहीं है कि अब कुछ ही कर लिया, अब कोई टेंशन नहीं है। तो कौन से के अंदर आ जाएगा इसका आंसर? अड़तीस का सही कह रहे हो, बी आंसर, उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर पशुपालन विभाग की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन बेटा, बेटा देखो दो सेकंड लगेंगे आपको, इससे ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो आप चैनल का जो भी नए आए हैं, देखो व्यू तो अपने बहुत आ रहे हैं, लेकिन सब्सक्रिप्शन उतने ही हैं। तो बेटा देखो आपका इंपॉर्टेंट समय चल रहा है, बिल्कुल क्रिटिकल, लेकिन दो सेकंड लग, निकाल के अपने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अपने दोस्तों, जो भी अपने प्यारे भाई हैं उनको भी बताना जरूरी है ना यार, अकेले सेलेक्ट थोड़ी होना है, अपने दोस्तों को सारे पूरे ग्रुप को सिलेक्ट करवाना है, तभी तो मजा आएगा। मुर्गी में कलंगी हटाने की क्रिया को कहते हैं डीबडिंग, डीबिकिंग, स्पेइंग और रिंगिंग। क्या बोलते हैं बेटा इसको? डबिंग, डीबिकिंग, स्पेइंग और रिंगिंग। सही कह रहे हो बेटा। थर्टी नाइन का आंसर क्या चला जाएगा? कलंगी हटाने को क्या बोल देते हैं? डबिंग। बेटा डी बिकिंग किसको बोलते हैं? चोंच हटा देते हैं ना, उसको डी बडिंग बोलते हैं। स्पेइंग क्या बोलते हैं बेटा? ओ एच करते हैं ना, ओवेरी को और अंडा गर्भाशय को दोनों को निकाल देते हैं ना कुतिया में, तो उसको स्पेइंग बोल देते हैं। रिंगिंग क्या बोलते हैं? जो रैम है उसके शिशन के चारों तरफ की ऊन हटाना, ताकि क्या हो जाए, अरे उससे सीमन इकट्ठा करना या समागम करवाना आसान रहे। ठीक है, तो देखो एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन हो गए ना, इसीलिए तो कहता हूँ बेटा क्वेश्चन सारे प्रैक्टिस करने हैं आपको। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। अब आखिरी क्वेश्चन बच गया अपना, सूर्य की किरणों द्वारा चारे के पोषक तत्वों की हानि कहलाती है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बेटा। लीचिंग बोलते हैं, ब्लीचिंग बोलते हैं, बर्निंग बोलते हैं, या इनमें से कोई नहीं, नन मतलब कोई नहीं। क्या बोलते हैं? सूर्य की किरण अपन चारे को सूरज की किरणों में सुखाएँगे तो कौन से पोषक तत्वों की जो कमी हो जाएगी ना, उस क्रिया को क्या बोलेंगे? सही कह रहे हो बेटा। देखो टाइम अपने को खराब करना नहीं, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, फटाफट क्वेश्चन करने हैं। चालीस का बी, ब्लीचिंग बोलते हैं इसको। ठीक है, सूरज की किरणों में पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी उसको ब्लीचिंग बोल देंगे। लीचिंग क्या बोलेंगे बेटा? जब बारिश हो जाती है ना, तो बारिश के कारण पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, पोषक तत्व जमीन में चले जाते हैं, तो उसको बोल देंगे अपन लीचिंग बोल देते हैं। और बर्निंग तो आपको पता ही है, जलना, उसको बर्निंग बोल देते हैं। तो लाडलो देखो अपने बहुत ही कम समय में, जितना समय आप लगाते हैं ना उतने ही समय में अपन ने चालीस ही क्वेश्चन नहीं किए हैं। आप ऐसे मतलब तो चालीस क्वेश्चन किए हैं, चालीस तो ये अपन ने क्वेश्चन किए हैं, उसके अलावा जो हर ऑप्शन था ना उस ऑप्शन का भी आपको बताया, तो कम से कम अपने अस्सी से नब्बे क्वेश्चन हो गए इस प्रकार से। और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो और हो गए। बेटा लास्ट टाइम में क्वेश्चन करने से क्या पता लगता है अपने को? लास्ट टाइम में क्वेश्चन करने से पता लगता है कि कौन सा टॉपिक अभी अपना कमजोर है, या कौन सा टॉपिक में अपने को कंफ्यूजन हो रहा है, कौन से टॉपिक में अपने क्वेश्चन अच्छे नहीं हो रहे, उस क्योंकि अभी तो टाइम है ना, तो उस टॉपिक को अपन जाके रिवाइज कर सकते हैं, उसका रिवीजन मार सकते हैं। बेटा रिवीजन ही इंपॉर्टेंट है। जो बच्चा अब जितना ज़्यादा बार रिवीजन मारेगा सब्जेक्ट का, उसके क्वेश्चन होने के उतने ही चांसेज ज़्यादा होंगे, क्योंकि आज तक आपने कितनी मेहनत करी थी कोई मतलब नहीं है उसका।
अगर अगर आपने रिवीजन नहीं मारा, अगर आपने रिवीजन मार लिया तो उसके चार चाँद लग जाएँगे बेटा। तो लाड लो, अपन आपका टाइम खराब नहीं करेंगे। आपको एक एनालिसिस हो गया, आपको कौन सा टॉपिक के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो भी हो गए हैं। आगे भी आपके लिए हम क्वेश्चन लेके आते रहेंगे। तो आप क्या करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो इसको, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। दो सेकंड लगेंगे आपकी सिर्फ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना बेटा, और बाकी भी अपने दोस्तों से करवा लेना, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद भाई।